देखिए, mahagathbandhan में जब से mukesh sahani शामिल हुए हैं तब से tejashwi yadav और mukesh sahani एक साथ लगातार जनसभा को संबोधित कर रहे हैं। mukesh sahani और tejashwi yadav एक साथ मंच साझा कर रहे हैं और दोनों युवा नेता मिलकर लगातार बिहार में जनसभा करके एनडीए के प्रत्याशी का पसीना छुड़ा रहे हैं। क्षेत्र में tejashwi yadav और mukesh sahani लगातार हुंकार भर रहे हैं और BJP के खिलाफ चाहे वह mukesh sahani हो या फिर tejashwi yadav लगातार आग उगल रहे हैं। देखिए, आपको मालूम है कि 2024 के lok sabha chunav का तैयारी अब शुरू हो गया है। चुनावी रणभेड़ी बज चुकी है। पहले और दूसरे चरण के नामांकन की प्रक्रिया भी खत्म हो गई है। पहले चरण में जहां चुनाव है गया, औरंगाबाद, जमुई और नवादा, और आप देख रहे हैं कि इन चार जो लोकसभा क्षेत्र है इसमें 16 तारीख को चुनाव होना है और tejashwi yadav mukesh sahani लगातार जनसभा कर रहे हैं, हेलीकॉप्टर से यात्रा कर रहे हैं। एक साथ yadav और sahani मिलकर एनडीए की हालत बिहार में खराब कर रहे हैं। जब से mukesh sahani mahagathbandhan में शामिल हुए हैं, वीआईपी के एंट्री हुई है, तब से tejashwi yadav के साथ mukesh sahani दिखाई दे रहे हैं। mukesh sahani के अलावा ना तो tejashwi yadav अपने भाई तेज प्रताप yadav को लेकर घूम रहे हैं और ना ही किसी और नेता को, बल्कि mukesh sahani और tejashwi yadav एक साथ एक मंच से पूरा हुमच कर भाषण दे रहे हैं। आज भी जिस तरीके से तेजस्वी और mukesh sahani ने BJP के खिलाफ बगावत का झंडा लेकर बिहार के 40 लोकसभा सीट पर घूमने का और जनसभा करने का मन बना चुके हैं। लगातार देखा जा रहा है कि tejashwi yadav हो या फिर mukesh sahani, एनडीए के प्रत्याशी के खिलाफ जिस तरीके से आवाज उठा रहे हैं और हजारों की संख्या में भीड़ जो tejashwi yadav और mukesh sahani के जनसभा में आ रही है, वह भीड़ बेकाबू हो जा रहा है। जैसे ही mukesh sahani मंच से कहते हैं कि सन ऑफ मलाह mukesh sahani का स्वागत है और आप सबों को प्रणाम करता है कि हजारों की संख्या की जो भीड़ है वह बेकाबू हो जाती है। देखिए, mukesh sahani और tejashwi yadav लगातार बिहार में जनसभा को संबोधित कर रहे हैं और लोगों के बीच में जाकर BJP के खिलाफ बगावत का झंडा लेकर घूम रहे हैं। लगातार अपडेट दे रहे हैं, Bihar Ek Soch पर बने रहे। धन्यवाद।